नमस्कार साथियो, नियूस क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं आपकी एक चिंता है कि जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है वही मिडिया को खरीदते जा रहे हैं ऐसे में क्या होगा? क्या वो आपके लिए खबरे दिखाएंगे? या अपने फाइदे की खबरे दिखाएंगे तो इनी सारी बातों पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ बहुत लंबे समय के बाद और इन दो चक्रवर्ती जुड़े हैं और इन से जादा अनभवी स्विशय पर कौन हो सकता है? जिनोंने तकरीबन 20 साल NDTV जैसे प्रतिष्ठित संस्थान में बिताया है जिसके अधिगण की चर्चा इस समय बहुत ज़्यादा थी तो चलिए नहीं से इस सारे मुद्दे को समझते हैं तो सर आप से पहला सवाल यही है कि जो मिडिया का और खासकर TV मिडिया का कॉर्परेटी करन है या जो उसका फाइनेंसलाइजेशन है वितिय करन है इसको आप किस तरीके से देखते हैं अभी जो चर्चा इंडे टीवी को लेकर हुई इन सारे विश्यों पर आपकी क्या राया है अजे बात तो यह है कि देखिए अगर हम टीवी देखेंगे टीवी में न्यूज देखेंगे लेकिन उसके लिए एक पैसा भी नहीं देगे तो पैसा कहा से आएगा न्यूज गैदर करने के लिए अब आप जानते कि अगर आपको कई भी रिपोर्टिंग के लिए जाना पड़ता है तो आपको कम से कम सब से कम खर्च भी हो तो एक ट्रें या बश्या कुछ तो लेना पड़ेगा फिर के ज्यादा तर जा niedूज कवरेज होता है टीवी में जो दूज कवरेज होता होता आ रहा है उसमें संधिंग पर्सण जाते एकalı साथ जाते जाते गाड़ी हो गाड़ी बर्के वंब शूटिंग करते वापस आते लिदी एक मशीन अचिसबें उनक 뭐가 परता है कैम्मिरा यह outlook प्रिंट में वह जाके एक क्पिउटर रेट हॉप करते हैं उस पर आप जाकर चाप नहीं सरे मइं तीवी में नेखे supreme परप्रे nuggets से स्दों में जाता है उसके बाद सब कुछ हैं आप जानते इंगा आप daumya में इक प्रसुशक को पता चल रहा है नहीं एक production control त्रोम हे जहां पर इक डिरेक्टर बैटेए वह जो आप एक मैंपावर पीछे रहता है या परसनेल की जुरुरत होती है यह बहुत बड़ा खर्चा इसका पैसा कौन देगा अगर दर्शक नहीं देंगे तो कौन देगा कर्वाओ दो क्या हो गया कि टेलिविजिन न्यूज जो होता है वह कुछा जो वीवर रहे वो दershaқ आंसे नहीं वह बड़ी कि até देखना पसंद करते हैं और हम जानते हैं आप अपने उसमें देख लीजिए आप अगर कोई भी entertainment का चीज देख रहे हों तो आपको पता नहीं चलता कि आधा गंटा निकल गया आप कोई भी चीज जो थोड़ा सा मुश्किल है उसको देखेंगे तो आपको लगता है यह अधा गंटा हो गया है अभी तरह बात ठीक से समझ नहीं आ आपको पता चलते कि तीन मेनिट हुआ तो ट और रेतिंग के चकर ने वह सबने एंटर्टेंब्ट में अपने न्यूस को बदल दिया इसका कार इससे क्या होगा कि न्यूस धीरे धीरे घट गया और जो न्यूस चैनल है वह एड़टाइजर पहली बाद अड्वरटाइजर के लिए चीज तयार करता है क्योंकि अट्व तो एक चीज मार्केटिंग में कहा जाता है कि कोई भी चीज एक खरीदार के दिमाग में ब्रैंड को बुठाने के लिए आपको कम से कम छे से साथ बार वो ब्रैंड का मैसेज भी खरीदार तो किसी भी एक एक अधिस्मेंट कम से कम छे साथ बार विवर तक पहुंचाना पड़ेगा और वह वह ऐसे सिच्वेशन में जहां पर ब्रेक से आदमी हट जाता है तो वह स्वाभाविक है वह वह सी चैनल पर जाएगा जहां पर टिका रहता है यानि एंटर्टेन्मेंट जो चैनल न्यूज को एंटर्टेन्मेंट कर रहा है तो इससे क्या हुआ है कि सेल्ज और मार्केटिंग का रोल न्यूजरूम में बहुत जादा बढ़ गया यह पहला रूट है कॉर्परटाइजेशन का पह जैसे एंटर्टेन्मेंट चैनल में बनता है जैसे स्टार प्लस या कलर्ज वाले बनाते पैसा वैसा हम भी खास बना लेंगे ठोड़ा एंटर्टेन्मेंट दिखाकर तब क्या होता है तब आप बिजनेस के बारे में सुचिए और जब आप बिजनेस सोचते न्यूज को ए एक पेशे एक पेशा या सर्विस या जिसको हम चौथा स्थम कहते डिमोकरिसी का वह न करके आपको यह भी बिजनेस ही है तो क्या होता है सभी लोग सोचते की चलिए एक न्यूज चैनल फोल देते हैं और तो 2000 के आपसे थोड़ा पहले आपसे थोड़ा पुछीजे और मै पता कर लो जैसे कि हम लोग आर्थी का समानता की खबरे पढ़ते हैं कि एक प्रतिसत लोगों के पास इतनी ज़्यादा संपत्ती है धन है और अमबानी और अडानी जैसे बड़े लोग हैं भारत में जिनके पास इतनी ज़्यादा संपत्ती है और जो मिडिया का पूरा कार कर बताइए क्या है तो उसी पर ठीक है इसको पहले बता देता हूं कि क्या आप कह रहे हैं देखिए मीडिया जो दो बड़े आप जानते हैं बिजनेस हाउस है आज सबसे बड़े सबसे अमीर दुनिया के टॉप 10 अमीर में से गौतमदानी मुकेश अंबानी यह जो दो सारे सेक्टर में चीजे कंट्रोल करते सहां के अब इनका इंदर बिजर्ट में क्यूं एक तो हो सकता है वह सोचते हिंक एक बिजनेस है जैसे हम एरपोर्ट में लगा रहे हैं या कई पे या जी उदोमने लगा रहे हैं उसी तरह से निवह लगाती इसमें return बहुत कम होता है तो उल्टा है कि पडलक डिस्कूर्स को कंटरोल करना क्यों हम जानते हैं कि यsखको हम डिमोक्रसी कहते हैं डिमोक्रसी को अगर डिमोक्रसी में अगर हम माने की सबका राइट है कि तो सब को सब को जानना भी जुरू हो है कि सरकार क्या कर रहा है क्यों कर रहा है इकॉनमी में क्या हो रही है इस चीज को अगर मैं खरीदता हूं तो इस अदाम इतना क्यूं है सच में मुझे देना चाहिए या नहीं यह है अगर मुझे सबर्पर में मिल रहा क्या कई और पर 80 रुपर में मिल जब सकता यह सारा चीज मैं सिरो फरक बात कर रहा हूं मैं झोटे मोटी चीजों की बात करना क्या सच में मेरी सालरी पचास जार होनी चाहिए या एक लाग होनी चाहिए यह सारा information कैसे आएगा equal transparent information कैसे आगा media के थूँ आ सकता है तो अगर equal information अगर हो तो technically सभी के पास सब कह सकते कि भाया देखिए के हमें तो और चाहिए एक जो ठोके लड़िये इस सरकार को गिरा दीजे ये तो public discourse public के पास कितना information इसको control करने का एक बहुत अच्छा जरिया है मीडिया तो अगर ये बड़ी कंपनिया मीडिया को control करती है जहां पर इनका return खास कुछ है नहीं बहुत चोटी बिजनस होती है यह तो बहुत लाखों कर मतलब अरवों में खेलते हैं इनको इनको सौ करोड़ के दो सो करोड़ के बिजनस में क्या मतलब है एंडी टीवी कुल मिला के साथ सो आट सो करोड़ रुपे का उसका पूरा टोटल रेवन्यू वगएरे जो आप देखेंगे उतना यह सब कुछ मिला के तो अगर यह इसमें इंट्रेस्ट क्यों होगा इसमें इंट्रेस्ट एक ही हो सकता है एक तो ब्रैंड बिल्डिंग अपना और दूसरा है पब्लिक डिसकोर्स को कंट्रूल करना यह चोड़ के कोई इंट्रेस्ट नहीं हो सकता है अब फोड़ा इस पर आते है कि यह अचानक तो नहीं हुआ होगा और आप आपने बीस साल तक काम किया है तो आप अप ट्रेब्यून के अपने आर्टिकल में अपना अनुभा भी बताते हैं कि जब आपने 1909 में ज्वाइन किया थो तो दस हजार रुपए आपकी सैलरी थी और मात्र पांच साल में आपकी सैलरी पचासी हजार रुपए मन्त हो गई तो यह जो वो सफर को अगर आप देखें तो एक यात्रा क्या रही है थोड़ा इसे बताईए दर्सकों और मैंने यह भी कहा कि उससे एक साल बाद मुझे एक ओफर मिला जो कि उसका तीन गुना था तीन गुना ओफर मुझे मिला इस पूरे प्रविर्ति को बताईए क्या है तो यह जो चीज है उसी पर मैं आ रहा था कि जब 2000 के दशक में बहुत लोगों को लगने लगा कि अच्छा न्यूस से अच्छा-कासा पैसा बन सकता है तो इसमें पैसा लगाते इसमें तो बहुत सारे चैनल धीरे-धीरे खुल आपको इंटर्नेशनल कोई भी मीडिया ऐसे टीवी नेटवर्क खरीदना हो अगर रुपर्ड मॉड़क जोकी फॉक्स न्यूस के ओनर है स्टार के ओनर है रूपर सबसे बड़े न्यूस को मीडिया बैरन दुनिया के हैं अगर कहा जाता था कि अगर रूपर्ड मॉड़क कोई network खरीदना चाहता है तो कम से कम उसको दो बिलियन डॉलर देना पड़ेगा किसी देश में हमारी यहां पे वह एक बिलियन डॉलर में खरीद लेगा तो कोई भी नेटवर्क का वहां पहुंच सकता है उस टाइम पे दो बिलियन डॉलर मतलब दस हजार करोड के आसपा ठीक है और कोई भी चैनल का वैलेशन उस ताइम पे दो हजार करोड से जादा लेता तो क्या हुआ यह कि सब के हाथ में चैनल के मालिकों के हाथ में पैसा आने लगा और कॉम्पेटिशन होने लगा अगर कोई मुझे धायलाग रुपे महीने 2005 में देने को तयार था तो क्यूं उनको लग रहा था कि टैलेंट पूल कम है इनको पैसे दे के हम ले लेते हैं अगर मुझे डाय लाग दे रहे तो किसी को दस लाग दे रहे हैं मैं तो सिर्फ पांच्छे साल में उस मीडिया में इंडस्ट्री में था तो मैं बोड़नों कि ऐसा जो हुआ यह 2008 के ग्लोबल स्टॉक मार्केट क्रैश तक चलता रहा मैं आपको एक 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 ग्जांपल देता हूं दश्रों के लिए और आज की डेट पे आपको सुनके यह अजीब लगेगा हसी भी आ सकती है थोड़ा सा अजीब लगेगा जरूर कि मुझे याद है कि मैं उस टाइम सब्सक्राइब को चलाता था और हमको एक किसी को हायर करना था बहुत जरूरी था डेस्क पर और हमने एक एक यंग लड़की आई और उसने कोई नौकरी उसने की नहीं थी तब तक स्टूड़न्ट होके निकल कर आई थी और हमने उससे कुछ सवाल पूछे तो उसको कुछ कुछ नहीं पताता तो असने उसको क्या कि है हमारे सामने लिशन रहा 워्ट पाइस और हमने से उससे सवाल पूछे नहीं पोछे उस तो फिर हमने उसको कहा कि आपको 45,000 रुपे महीने देंगे मैं 2007 की बात कर रहा हूं कि पंद्रा साल पहले ठीक है आज के डेट पे वह एक लाग से कम नहीं स्टार्टिंग सैलरी तो उसने में तो मैं नहीं आ सकती और उसने कई और नौक्री लिए एक साल बाद जब स्टॉक मार्केट क्रैश आया तब लोगों को 20,000-15,000 की नौकरी भी नहीं मिली यहीं हाल था तो स्टॉक मार्केट में जो बूम हुआ उसके चलते बहुत सारे कुछ बड़े-बड़े जो सीनियर जर्नलिस्ट है एडिटर है उन में से मैं भी था उनको बह बहुत जादा बढ़ गई और वह सालरी जब बढ़ गई तब क्या हुआ उनको लगा कि वही हमें तो अपना सालरी बचाना है अब कौन हमारा पैसा दे सकता है सिरफ कौर्पेटी दे सकता है दीरे-दीरे जब आपकी सालरी बढ़ जाती है और आपका रहन सेन वैसा हो जात अमीर इचा गई आपको तब नहीं लगता है कि आप एक 0.1% में तब उसी दल में चले जाते हैं जहां जर्नलिस्ट होके आपको गरीब जो शोषित है उसका हग के लिए स्टोरी करना चाहिए उसके जगह आप क्या करते हैं आप कॉर्परेट का इंटर्व्यू करते हैं इंटर्व्यू करना जरूरी है और यह जब एडिटर का जो माइंडसेट है उस तरह बदल जाता है तब पूरा न्यूस का जो न्यूस का कॉंटेंट ही कॉर्परटाइज हो जाता है और जब 2008-2009 से क्रैश होने लगा सारे स्टॉक मार्केट में बड़े-बड़े कंपनियो को अपने स्टॉक के कोलाटरल लेकर लोन भी लेना संभव में था तो सालरी देने के लिए भी उनको कॉर्परेट को अपना एक्विटी बेचना पड़ा अपना शेर बेचना पड़ा या लोन लेना पड़ा सिर्फ सालरी देने के लिए यह जो है यह इसने डोर दर्वाजा खोल दिया corporate control का कुछ company ने पूरा अपना बेज दिया कुछ ने लोन लिया collateral में कुछ ने आधा बेज दिया और corporate control पूरा का पूरा न्यूज मीडिया टेलेविजिन इसे निकलना impossible था क्योंकि आप देखें कि अगर आज हमारे देश में जो लोग newspaper लेते हैं वह महीने में 1500-2005-300 रुपए खर्च करते हैं लेकिन एक न्यूज चैनल के लिए वह दो-तीन रुपए भी नहीं देते हैं जबकि न्यूज चैनल का खर्चा बहुत जादा होता तो ऐसे में कोई भी चांस नहीं था कि न्यूज चैनल टिक पाए न्यूज चैनल वापस अपना एक न्यूज पर वापस आ सके आपने तो 45,000 रुपए की बात की आज तो और सतन जिसने 4-5 साल नौकरी कर ली होगी उसकी ऑस्तन सहली 35,000 रुपए मंतली से जादा नहीं होगी वहीं पंदरा साल बात की बात कर रहा हूं पंदरा साल बात ठीक है आप इंफलेशन को एड़्जस्ट करेंगे तो वो कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है अब थोड़ा एक एक और कॉंसेप्ट आप समझ जो Okay जोन्सी मैं कि पर उतने के नहीं किति erkिबहारत में एक फ्रफभारत में एक मैंके लगता है ।मिझे लगता है कि एक ट्राइक किया भारत पी जो है उसको एक इंडिपेंडेंट नच्ट्रॉल स्य तोपने को तया नहीं हमारी देश में जो के लानु? लौ है वह बहुत ही एक तरीके से ड्रकोनियन है उस पर आप कुछ भी नहीं कह सकते हैं आप सरकार की आनुचोनर करें तो आपका चैनल बंद हो सकता है यह लीगल है यह लौ के अंडर है कानुनन हो सकता है क्योंकि जो बीबीसी वाला मॉडल और कहीं चला नहीं है और इसका यह है कि बहुत लोग कहते हैं हां इतना पैसा देते हैं बीबीसी उसका सत्यानाश करती है यह भी सत्यानाश करें अधे अगल को 2022 से सकता आप का चीज है वहाँ पर कोई इनका narration निया कोई एनर्जी नहीं कुछ नहीं लेकिन बीवीसी आम जानते हैं दुनिया में सबसे ग्रेटेस्ट टीवी बीवीसी ने तैयार किया है अभी तक बहुत कुछ लेकिन यह पब्लिक पैसा पब्लिक पैसा देती है लाइसेंस पी चाहे आप देखे ना दे आपको देखे ना देखे आपको देना पड़े रहा है और टीवी और डिया तो यह एक जो फॉर्माट है यही एक फॉर्माट क्योंकि अगर के हैं कि लोगों को सब्सक्रिप्शन दे तो फिर देख पाएंगे तो इसमें सब्सक्रिप्शन अफोर्ट निकर सकता वंए नहीं देख पाए है और जो तन ही देखना चाहता है वो सब कार के हाथ में होगा तो हम जानते हैं कि फिर वह सरकारी टाइट का इन्यूस होगा जैसे दूर्देशन में हो था अंतीम सवाल कि यह तो पूरा परिद्रिश्च अमने समझ लिया कि जिनके पास खूब पैसा है वह हड़ाप सकते हैं पबलिक डिस्कोर्स को बदल सकते हैं कही आपको कुछ दिखता है कि इसका कैसे बदला जाए क्या होना चाहिए क्या तरीका है कैसा मोडल अपना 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 जाए भारतिय प्रिद्रिश्च में जो कारगर हो सकता हो तो देखें मुझे लगता कि इंटरनेट में जैसे न्यूस्ट्रिक है या ऐसे बहुत सारे है सवाल की हम गाँं दश्यकोंत ऐख viktig जाए कि करके कि हम यह जो हम、、 तो नियूस करते हैं बासुज नहीं करते हैं विस दिखाते हैं लेकिन हम इमपार्टन चीज दिखाते हैं किस तरीके से दिखाते हैं ताकि लोग उससे देखे यह बहुत मुश्किल चीज यह आसान नहीं है हमने इंडिटीवे इंडिया में बहुत मुश्किल से कोशिश किया था जैसे रवीश की रिपोर्ट हो या ऐसे जो श्रोज हैं हमने बहुत एफर्ट लगाके इसको बदलने की कोशिश की कि इसमें एक इडियम जो है जो लाइंग्वेज़ जो भाष्रा है वो लोग समझ पाए वो लोगों तक जाके लोग देखना चाहें तो लेकिन अगर हम सोचें कि वह हम तो इसी चीजों पर बात करते हैं यह हमारा इंट्रेस्ट है अब चाहिए लोग देखे ना देखे हमें क्या है तो फिर वहीं पर हम हार जाएंगे वहीं पर पब्लिक डिस्कोर्स का जो लड़ाई है वह तो यह एक हमें डिवेलप करना उतना आसान नहीं है बहुत मुश्किल काम है इसमें बहुत सारे एफट लेगा बहुत-बहुत शुक्रिया आपको इस पूरे मुद्दे पर इतने अच्छे तरीके से बतान तो अगर आपको हमारी बाते ठीक लगती हैं तो आप निउस क्लिक योटूब चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं हमारे वेबसाइट पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ सकते हैं हमारे फेज्बुक पेज, हमारे टुटर पेज़ को लाइक कर सकते हैं सुक्रिया आप देखत तेरही है न्यूस क्लिप